सभी साथियों को मैं नमस्कार। स्वागत है आपका 11 सितंबर के न्यूज़पेपर एनालिसिस में। इस नए फॉर्मेट में हम डिस्कस करेंगे हिंदी और अंग्रेजी दोनों अखबारों के बारे में, टू द पॉइंट आर्टिकल्स को लेके। अगर आप लोगों को ये नया फॉर्मेट पसंद आया होगा तो आप बिल्कुल हमें कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक दीजिएगा। अगर हम बात करें, हमने इस नए फॉर्मेट के साथ साथ और परिवर्तन भी करे हैं। हम अब और अखबारों के आर्टिकल्स को भी कवर करेंगे, चाहे वो द हिंदू का हो, चाहे वो फ्री प्रेस जर्नल का हो, इंडियन एक्सप्रेस का हो, या फिर जन सत्ता का हो। तमाम पेपर के आर्टिकल्स को इस वीडियो में कवर करा जाएगा। जैसे कि हम जानते हैं, हाल ही में g20 शिखर सम्मेलन अपनी सफलता के साथ पूर्ण हुआ है। इसमें हमने g20 2024 की प्रेसिडेंसी ब्राज़ील को सौंपी है। ब्राज़ील 2024 में शेयर करेगा g20 की प्रेसिडेंसी को। यहाँ पे जो आर्टिकल, अगला आर्टिकल है, इसमें जिक्र करा गया कैसे राजघाट में गांधी जी को श्रद्धांजलि देने के लिए सभी देशों के राष्ट्राध्यक्ष गए थे। इसमें हमने एक चीज़ देखी होगी कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने सभी राष्ट्राध्यक्षों को एक, एक आपका मफलर या स्कार्फ का ये स्कार्फ्स दिए थे। ये क्या थे जो गले में आपके ऐसे डाला जाता है, ये क्या था, क्या सिग्निफिकेंस है ये चीज़ देने का, जान लेते हैं, नॉलेज के लिए अच्छा रहेगा। ये बेसिकली जैसे हम जानते हैं कि गांधी जी का जहाँ पे भी जिक्र होता है वहाँ पे भारत सरकार खादी का ज़रूर बात करती है, खादी। तो ये स्कार्फ्स खादी के बने हुए थे, खादी स्कार्फ्स थे ये। और खादी जैसे इंडिया का नेशनल, एक इंटरनेशनल ब्रांड के रूप में भी मोदी गवर्नमेंट ने फिर जब से आए हैं तब से बनाने का प्रयास करा और सफल भी रहे हैं। खादी को एक इंटरनेशनल ब्रांड के रूप में प्रमोट कर रहे हैं। अब देखिए, जब सारे देशों के राष्ट्र अध्यक्ष ही स्कार्फ्स खादी से बने हुए पहने होंगे तो कहीं ना कहीं हमारे लिए गर्व की बात है। दूसरी बात, अगर हम कल को अन्य किसी, अन्य किसी भी तरीके से खादी को प्रमोट करना चाहेंगे तो उसका एक अलग इमेज बनी रहेगी ऑल ओवर वर्ल्ड। और खादी एक ग्लोबल ब्रांड तो वैसे ही हम लोगों ने बहुत पहले बना दिया था। बहुत प्रयास करे हैं गवर्नमेंट ने खादी को प्रमोट करने के लिए।
ओके, अच्छा, खादी के पीछे एक, एक और सिग्निफिकेंस है कि खादी ही सिंबल था जो गांधी जी ने कॉलोनियलिज्म को ख़त्म करके दिखाया था। मतलब गांधी जी ने कोल, कोलो, जो ब्रिटिश कॉलोनियल थे उनका विरोध कैसे करा था, खुद से खादी बना के, है ना। खादी के अपने आप वस्त्र सिलने के लिए कहा था, क्लोथ्स बनाने के लिए कहा था। तो खादी का सिम्बोलिज्म ये भी निकल के आता है कि कैसे हम अपने सेल्फ इंडिपेंडेंट हैं, किसी पे डिपेंडेंट नहीं हैं। जो गांधी जी ने भी हमको आ, हमारे जो फ्रीडम स्ट्रगल में दिखाया था, वही कहीं ना कहीं मैसेज हम खादी के माध्यम से यहाँ पे दे रहे हैं। बहुत ही अच्छा एक डिप्लोमेटिक स्टैंड है ये। आगे बढ़ते हैं। ये है propose corridor different from B R. जैसे कि हमने आपको पुरानी वीडियो में भी बताया था कि एक नया इनिशिएटिव शुरू करा गया है गवर्नमेंट का g20 के माध्यम से। वो है एक बहुत बड़ा सा औद्योगिक कॉरिडोर, एक ट्रेड कॉरिडोर। इस ट्रेड कॉरिडोर के माध्यम से कैसे सरकार अपना व्यापार अन्य देशों के साथ बढ़ाएगी, ये हम जानेंगे। तो अगर आप लोगों ने पुरानी वीडियो देखी है तो मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि ये कहाँ पे है, ये जो कॉरिडोर है ये किस रूट से होते हुए जाएगा। कमेंट सेक्शन में बताइए एक बार, आप थोड़ा समय लेके आप बिल्कुल डालिए कमेंट में अपनी ये वाली चीज़, फिर मैं कंटिन्यू करता हूँ। चलिए, आप लोगों ने समय ले लिया होगा अपना। तो ये बेसिकली इंडिया और मिडल ईस्ट जो कंट्रीज़ हैं आपकी, इंडिया, मिडल ईस्ट और यूरोप, इंडिया, इंडिया से होते हुए मिडल ईस्ट से होते हुए यूरोप तक ये कॉरिडोर आपका जाएगा। और साथियों, और साथियों यह कॉरिडोर चाइना का जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है ना, ये उसको ही टक्कर देगा। अब इंडिया जब अपना खुद का एक कॉरिडोर बनवाएगी, खुद का क्या मतलब बेसिकली कंट्रीज़ को जोड़ने का प्रयास करेगी। जैसे मैंने आपको पुरानी वीडियो में बताया था कि मिडिल ईस्ट का जितनी मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज़ हैं और इंडिया का रिलेशन बहुत पुराना रहा है। पुराना कैसे रहा है कि 1960 तक, नाइनटीन सिक्सटीज़ तक तो बहुत सी मिडिल ईस्टर्न नेशंस में इंडियन करेंसी लीगली वैलिड चल रही थी, लीगल टेंडर के रूप में।
1960 तक। 1960 के बाद से ही ज़्यादातर कंट्रीज़ मिडिल ईस्ट की जो थी, उन्होंने इंडियन करेंसी को रिमूव कर दिया था। मतलब ब्रिटिशर्स, जब से ब्रिटिशर्स आपके आए थे, तब से ब्रिटिशर्स ने ही सिस्टम ये बनाया हुआ था कि मिडिल ईस्टर्न नेशंस में इंडियन करेंसी भी लीगल टेंडर के रूप में वैलिड चल रही थी। मतलब कि हमारे टायर्स जो हैं वो नए नहीं हैं, बहुत पुराने हैं और हमें इन्हीं पुराने टायर्स को और आगे बढ़ाना है। हम इस रोड के माध्यम से मिडल ईस्ट टच करते हुए यूरोप तक जाएँगे और ये पूरी डिप्लोमेसी भी हमारे काम में आएगी इसमें। ठीक है, चाइना जो करता है हम उससे बेहतर करेंगे। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हम चाइना कॉपी कर रहे हैं, हम उससे बेहतर करेंगे। साथियों, यहाँ पे देखते हैं हम यूएस वियतनाम अपग्रेड टाई। जैसे कि हम जानते हैं कि President Joe Biden opened his first visit to Vietnam on Sunday, saying that two nations have a chance to shape Indo-Pacific for decades to come. For, for decades to come. Evidence of how far the relationship has evolved, the Biden preferred the bitter past and then the US Vietnam War में बहुत ही गहरे ज़ख्म थे। जो यूएस वियतनाम वॉर था, दोनों देशों के बीच में बहुत गहरे ज़ख्म थे। बट अगर अब देखिए ज़माना आगे जा रहा है और बहुत देशों ने ये जान लिया है कि अब वो लड़ाई करके कुछ नहीं होगा, दोस्त बना के चलिए, आगे ज़्यादा अच्छा चलेंगे। We can trace 50 year arc of progress between our nations from conflict to a normal normalization to new elevated status. मतलब बाइडन साहब ने ये कहा है कि कैसे पीस के साथ हम काम कर रहे हैं। He noted that Vietnam War veterans such as John Kerry, John Kerry देखिए इस समय बहुत सीनियर पोस्ट पे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट पे रहे हैं यूएस में, Biden's climate czar and John McCain, the former Republican senator from Arizona, found ways to build a relationship with the Vietnam after the war. Both men saw so clearly, as I and so many others did, how much we had gained working together to overcome later past. Trong pledged that he, his country will work hard to implement the agreement. बहुत सी बातें करी हैं वियतनाम ने यूएस के साथ, हम उसमें आने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो हमारी डिप्लोमेसी का पार्ट ही नहीं है। आप बस ये जान लीजिए कि यूएस भी इंडिया की तरह अपना अब टारगेट कर रहा है। और क्या टारगेट कर रहा है कि हर किसी को दोस्त बना के चलो। हालाँकि देखिए वियतनाम में ये नहीं कह रहा हूँ कि इंडिया के आने के बाद ही यूएस वियतनाम को झाँक रहा है। वियतनाम और यूएस के टाइज तो बहुत पहले से चल रहे हैं, बट ये है कि अब यूएस और जितनी भी कंट्रीज़ है, चाइना वगैरह हो गई, ज़्यादा एक्टिव हो गए हैं। ये देखते हुए कि मोदी जी जिस गति से दोस्ती बना रहे हैं अन्य राष्ट्रों के साथ, कोई भी डिप्लोमेटिकली पीछे नहीं छूटना चाहता है अब कोई भी देश। अच्छी चीज़ है।
आगे आते हैं, नेताओं ने शांति दीवार पर हस्ताक्षर, ये फिर से वही आपका g20 समिट में राजघाट में जो शांति दीवार है बेसिकली आपकी वहाँ पे रखी होती है, उस पर साइन भी करना होता है। आगे देखते हैं, ग्लोबल साउथ की आवाज़ उठाने के लिए मोदी को मिली सराहना। हम जानते हैं ग्लोबल साउथ का मुद्दा कितना ज़रूरी है। और ग्लोबल साउथ में देखिए आप, मैं फिर से रिपीट करूँगा, पहले मैं कह चुका हूँ बहुत बार, आज तक हम क्या सुन रहे थे, वेस्ट नैरेटिव, वेस्ट ने ये कहा, वेस्ट ने वो कहा, या फिर चाइना बोले तो ईस्ट नैरेटिव, ईस्ट ने ये कहा वो कहा। इन दोनों लड़ाइयों के बीच में जो चीज़ खो गई थी वो थी साउथ की नेशंस, वो थे साउथ के नेशंस। मोदी जी ने ये बात पकड़ ली है। उन्होंने कहा भैया इन ये सब ज़िंदगी में चलता रहा ना, western countries, eastern countries, China, अब ख़त्म करो, अब सिर्फ आएगा इंडिया, और इंडिया नहीं आएगा ग्लोबल साउथ, और ग्लोबल साउथ का लीडर कौन होगा, वो होगा इंडिया। ऐसा मोदी जी नहीं कह रहे हैं, ऐसा एहसास तो हर किसी को हो गया है। हालाँकि इंडिया को लीडर बनने का शौक़ नहीं है, इंडिया हर किसी को साथ लेके चलने में बिलीव करता है। तो अब नया नैरेटिव सेट हो रहा है, क्या नैरेटिव है, वो है ग्लोबल साउथ। ठीक है, आरबीआई में start CBDC pilot in call money market. RBI ने देखिए जो सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी है इसको अब और बढ़ा रही है आगे। ये पहली बात तो सीबीडीसी वाला कॉन्सेप्ट टोटली इंडिया का है, ठीक है। CBDC central bank digital currency, ये बिल्कुल आपके करेंसी नोट की तरह ही होती है, बस डिजिटल होती है, ठीक है। The CBDC, the Reserve Bank of India, sorry, looking at introducing the CBDC or digital rupee in interbank borrowing or call money market within a month, the central bank's executive director Ajay Kumar Chaudhary said. CBDC हम जानते हैं हाल ही में ये लॉन्च की गई थी आरबीआई के द्वारा, और सीबीडीसी के माध्यम से और डिजिटल पेमेंट्स और डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को आरबीआई मजबूत करना चाहती है, इसलिए सीबीडीसी को उन्होंने इनॉग्रेट करा था और इम्प्लीमेंट करा था मार्केट में। अब सीबीडीसी को जैसे यूपीआई को गवर्नमेंट ने प्रमोट करा ना, अब सीबीडीसी को प्रमोट कर रही है। सीबीडीसी को बहुत आगे ले जाएगी, देखिएगा आप लोग। क्या कोई बता सकता है कि सीबीडीसी के माध्यम से क्या-क्या बेहतर हो सकता है? सीबीडीसी के माध्यम से क्या-क्या बेहतर हो सकता है?
Thank you. Comment sections का भी इस्तेमाल करा करिए सब लोग। देखिए, अब क्योंकि डिजिटल सब फ्यूचर हो ही रहा है आपका, तो सीबीडीसी के माध्यम से गवर्नमेंट ना आरबीआई पेमेंट्स वगैरह सब अलाउ कर रही है। सीबीडीसी में बहुत सारे फीचर्स होते हैं। सीबीडीसी आप आप इसमें सेट कर सकते हो। ये बेसिकली जैसे कि पर्स में करेंसी होती है ना, ऐसी सीबीडीसी होती है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि ये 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 कोई क्रिप्टो नहीं है। अगर आप सोचें कि क्रिप्टो करेंसी है, नहीं, क्रिप्टो से कहीं ना कहीं मोटिवेट होके ही सीबीडीसी का चलन शुरू करा है। क्रिप्टो क्या है, डिजिटल करेंसी टाइप के रूप में अपने आप में है। ये क्रिप्टो नहीं है, ये सिर्फ ऑनलाइन रुपी है। सीबीडीसी में फीचर्स बहुत सारे होते हैं, हमने पुरानी वीडियोस में बताया हुआ है। सीबीडीसी में क्या होता है, मान लीजिए आपको कोई पर्टिकुलर काम के लिए पेमेंट करना है, तो सीबीडीसी में आप, आप उसका टोकन जनरेट कर सकते हो, पर्टिकुलर टोकन, और वो उसी काम में खर्च होगी। ये फीचर्स बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है, ये कोई ख़ास बात नहीं बता रहा हूँ, फीचर्स बता रहा हूँ, ठीक है। उसी खास चीज़ के लिए ही वो चीज़, वो आपका पेमेंट होगा, ठीक है, उस खास चीज़ के लिए। सीबीडीसी में बहुत फ़ायदे हैं। इवन सीबीडीसी को वैलिडेट करके तो इंटरनेशनल पेमेंट्स भी कर सकते हो आप, इंटरनेशनल पेमेंट्स। ओके, आगे बढ़ते हैं। हम इसमें देखिए एक्सप्लेनेशन वाला पार्ट ज़्यादा नहीं रख रहे हैं क्योंकि हम चाह रहे हैं कि टू द पॉइंट आर्टिकल पे रहें। ये सारी बातें पुराने आर्टिकल्स में कई बार डिस्कस करी गई हैं। Scaling down the nuclear power. अब क्या हो रहा है कि न्यूक्लियर पावर, न्यूक्लियर जो गवर्नमेंट है ये न्यूक्लियर में नए नए प्रयास कर रही है। Across two key strategic sectors, nuclear generation and space technology, where participation from entities outside the government has been limited so far, an upscaling of private sector interest is being attempted by, ironically, a scaling down of size. In civil nuclear sector, the Indian government is pushing small modular reactors. ये ध्यान रखिएगा, गवर्नमेंट क्या कर रही है। गवर्नमेंट अब ना स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर्स को की मैन्युफैक्चरिंग वगैरह में, एस एम आर कहते हैं इसको हम, स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर्स।
S M R, ठीक है, स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर्स। ओके, आगे देखते हैं। Likewise the Indian space ISRO resolved to transfer small satellite launch vehicles. और ये कहाँ पे इस्तेमाल आते हैं? ये बहुत अच्छे इस्तेमाल आते हैं आपके, ये सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल में लग जाते हैं। ये बेसिकली पावर सोर्स के रूप में होते हैं। क्या होते हैं ये? पावर सोर्स की तरह होते हैं। न्यूक्लियर रिएक्टर छोटे छोटे होते हैं, पावर सोर्स के रूप में। S S L V to the private sector after having conducted two development flights of the rocket aims clearly at enabling private players to offer on-demand service to put satellites weighing up to 500 kg into a low Earth orbit. तो सैटेलाइट्स को भी नए तकनीक के माध्यम से पहुंचाने में आसानी होगी इसमें, ठीक है। अगर हम बात करें एस एम आर के मतलब मुद्दे पर, अगर हम कि एस एम आर में है क्या खास बात ऐसी, क्या कहानी क्या है इसकी, क्यों इसमें इतना बात कर रहे हैं हम, तो साथियों एस एम आर में बेसिकली क्या है, ये आपके thirty megawatt, thirty megawatt electrical capacity के होते हैं, three M W E per unit, ठीक है। जो कि जो बड़े बड़े रिएक्टर होते हैं लगभग उसके एक तिहाई पोर्शन समझ लीजिए आप, कैपेसिटी समझ लीजिए आप। मगर ख़ास बात क्या होती है इसमें, ये हम आ, बहुत जगह पे इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। एक और ख़ास बात क्या है कि इसमें लो कार्बन एमिशन है, आउटपुट निकलता है इसका, ठीक है। हम किसकी मदद ले सकते हैं इसमें, रशिया और चाइना की डेवलपमेंट में इसके, क्योंकि ये दोनों देश काम कर रहे हैं उस पर। और अगर हम देखें कि इस समय एस एम आर की टेक्नोलॉजी है ये कहाँ पे बिल्कुल बढ़िया करके चल रही है, ये इस समय साथियों एस एम आर टेक्नोलॉजी जो है ये इस समय रशिया में चल रही है और मतलब ऑपरेशनल है, चालू है। रशिया ने एस एम आर बनाया जो है रशिया ने, वो basically thirty five M W E का है, ठीक है, जो कि मई 2020 से काम कर रहा है, मई 2020 से काम कर रहा है।
और चाइना में जो है आपका ये दिसंबर 2021 से काम कर रहा है। जो चाइना में है आपका ये सितंबर 2021 में काम कर रहा है। सब मेंशन है आर्टिकल में आपके। ओके, स्पेस में यूज़ हो सकते हैं आपके, सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल में यूज़ हो सकते हैं आपके। इससे क्या होगा, जो आने वाले स्पेस मिशंस हैं हमारे, इसमें हम और बेहतर काम कर सकते हैं इनके माध्यम से। आगे आते हैं g20 स्टेटमेंट हेल्थ को लेके, g20 और हेल्थ इंफ्रा को लेके बात कर रहे हैं यहाँ पे कि g20 और हेल्थ इंफ्रा कैसे हम मैनेज कर सकते हैं अच्छे से। All three health priorities of India's G20 presidency found a mention in G20 New Delhi Leaders Declaration. ठीक है, मैं, मैं सीधे पॉइंट्स पे आता हूँ। जो थ्री प्रायोरिटी पॉइंट्स हैं ये वाले प्रायोरिटी पॉइंट्स क्या हैं? Building a resilient system for health emergency prevention. ठीक है, एक हमारा, एक हमको एक ऐसा सिस्टम बनाना पड़ेगा जिसमें हेल्थ इमरजेंसी जैसी बड़ी-बड़ी घटनाओं को हम पहले तो रोक सकें। हेल्थ इमरजेंसी प्रिवेंशन। अगला पॉइंट क्या है? कोऑपरेशन इन फार्मा सेक्टर। ठीक है, फार्मा सेक्टर कोऑपरेशन मतलब ये दवाइयों का हम एक दूसरे को सप्लाई कर सकें, फार्मा सेक्टर में कोऑपरेशन है ना। जैसे पेंडेमिक में था दवाइयों का सप्लाई, मास्क का सप्लाई, तमाम इक्विपमेंट का supply. Creating a platform for sharing digital health innovation and solution to ensure better news health coverage like CoWIN and eSanjeevani. जैसे हमने कोविन बनाए थे एक डिजिटल हेल्थ प्लेटफॉर्म, हमने ई संजीवनी बनाया था, ऐसा ही एक डिजिटल प्लेटफॉर्म बनाया जाए g20 कंट्रीज़ के बीच में, जिससे हम और बड़े स्तर पे हेल्थ को मैनेज कर पाएँ। तीसरा एक डिजिटल हेल्थ प्रोग्राम बनाया जाए जो कि बड़ी-बड़ी एक digital health programme, digital health programme जो कि बड़ी बड़ी आपदाओं में भी काम कर सके। जैसे अभी आपका आपकी कोविड हुआ था तो हम पूरी तरीके से डब्ल्यू एच ओ पर निर्भर थे। मतलब हम तो नहीं थे, मगर कहीं ना कहीं देश डब्ल्यू एच ओ को देख रहे थे कि डब्ल्यू एच ओ कुछ करेगा। पर डब्ल्यू एच ओ ने क्या करा, उसने ध्यान ही नहीं दिया इतना। डब्ल्यू एच ओ कहीं ना कहीं फेलियर था आपका कोविड टाइम पे, ये सबने कहा, मैं नहीं कह रहा हूँ, सबने कहा है ये चीज़। सबसे बड़ी कमी क्या थी? अब मोदी जी या फिर जो g20 में हमने बात करी है कि हम अपना खुद का एक हेल्थ फ्रेमवर्क बना के रखेंगे और इस हेल्थ फ्रेमवर्क के माध्यम से हम खुद भी एक g20 अपने खुद का emergency response programme, regular health checkup programme, सब चीज़ को मैनेज रखेंगे, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि इसको हम डब्ल्यू एच ओ को रिप्लेस करने जा रहे हैं, बिल्कुल इस एजेंडा में लिखा हुआ है कि डब्ल्यू एच ओ के अंडर काम करेंगे हम, डब्ल्यू एच ओ के अंडर काम करेंगे, डब्ल्यू एच ओ की पूरी हेल्प लेंगे हम, ठीक है। इसी को लेके जो बात कही है वो है global initiative on digital health, G I D H, global initiative on digital health, ठीक है। इसमें लगभग 200 मिलियन डॉलर्स का फंड प्रस्ताव करा है, 200 मिलियन डॉलर्स का फंड प्रस्ताव करा है, ओके। इसी में मेंशन है आपका एक इंटरिम मेडिकल, यहाँ पे देखिए आप, interim medical counter measure platform. While there was no consensus on creating a permanent platform for ensuring equitable access to medical countermeasures during a pandemic, the commitments agreed to develop an interim platform to promote an end-to-end network for research and manufacturing. अच्छा ना, एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाया जाए जो सभी साथी मेंबर्स के बीच में ना कनेक्टेड हो। कोई भी रिसर्च करता है तो ऐसे नहीं कि अकेले अकेले मज़े ले रहा है रिसर्च के, उस रिसर्च को उस प्लेटफॉर्म के माध्यम से सभी नेशंस जो आपके g20 मेंबर्स खासकर हैं, ठीक है, क्योंकि हम यहाँ पे g20 की बात करें तो g20 की ही बात करेंगे, ये शेयर करें रिसर्चेस को, ठीक है, रिसर्चेस को, स्टडीज़ को, ठीक है। इसमें भी हम डब्ल्यू एच ओ का साथ लेंगे, ठीक है, इसमें डब्ल्यू एच ओ का साथ लेंगे आपका।
ओके, आगे आते हैं। इसमें जी सेवन के भी जिक्र करा है। Delegates present at the negotiable table said the push for interim platform has come from G7 countries, which currently hold the majority of patent for drugs and diagnostic and vaccines. हम जानते हैं जी सेवन कंट्रीज सबसे बड़ी बड़ी कंट्रीज़ हैं आपकी ना, सबसे ज़्यादा इनके पास पेटेंट हैं और दवाइयों की वैरायटी है। Even though the outcome document specifically mention lower and middle income countries, जो हमने बात करी है लोअर और मिडिल इनकम देशों की बात कर रहे हैं, having a voice in the platform, many said it likely to replicate the failure of ACT accelerators. A similar platform developed to share medical countermeasures during the COVID nineteen. एक, एक एक्ट बना था ए सी टी, ये बेसिकली प्लेटफॉर्म था जो कोविड नाइन्टीन टाइम बनाया गया था जी सेवन कंट्रीज़ के माध्यम से, बट वो फेलियर रहा था क्योंकि उसमें इतनी ट्रांसपेरेंसी और शेयरेबिलिटी नहीं थी चीज़ों की। ठीक है, प्रयास करा था मगर वो फेलियर रहा था। हम इसको पहले से ही बना के रखेंगे अपना। ठीक है, आगे <coughs> सॉरी, ट्रेडिशनल मेडिसिन को लेकर क्या कहा गया है? India presidency also push for integration of evidence based traditional medicine. अब देखिए ट्रेडिशनल मेडिसिन हम जानते हैं हमारे जो आयुष मंत्रालय है, आयुष मंत्रालय है, इसमें हम क्या बात कर रहे हैं? यूनानी की बात कर रहे हैं, आयुर्वेद की बात कर रहे हैं। बाकी आप बताइए, बाकी आप बताइए। एविडेंस बेस्ड ट्रेडिशनल मतलब ये गवर्नमेंट ने कहा है कि आप, आप स्टडी कर लो, मतलब ये कोई हम ये नहीं ज़बरदस्ती में हम जड़ी बूटी बना बना के देश में बेचें दुनिया में। एविडेंस कि क्या सही में वो दवाइयाँ काम करेंगी, और फिर हम ट्रेडिशनल मेडिसिन को, और सिर्फ यूनानी आयुर्वेद की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, टर्की में और ब्राज़ील में, जर्मनी में बहुत सी ट्रेडिशनल मेडिसिन आज भी चल रही हैं अच्छी अच्छी सी, जो वहाँ की लोकल होती हैं, जिनसे लोग सही भी होते हैं। तो गवर्नमेंट ने कहा है g20 के माध्यम से कि हम सब मिलके ट्रेडिशनल मेडिसिन को प्रमोट करते हैं जो हम लोग के यहाँ खास है, जिससे हम, जिससे हम एक और नया रास्ता खोलें हेल्थ इंफ्रा का। ठीक है, देखिए g20 में तो क्लियर हो गया है कि हर किसी को अपना अपना देखना पड़ेगा, है ना। ये फिर से बाइडन की ही news है, मतलब बाइडन सर की, जो बाइडन जो हैं आपके, बाइडन तो ऐसे नहीं बोलना चाहिए, कोई दोस्त थोड़ी है हमारे, प्रेसिडेंट हैं जो बाइडन सर हैं। ये देखिए आपकी, आपकी I R policy में नहीं है तो इसलिए ज़रूरी नहीं है। देखिए पीछे ये व्यक्ति खड़ा है, ये कौन है? ये व्यक्ति जो खड़े हैं ये हैं जॉन कैरी साहब। मैंने अभी देखा ये जॉन कैरी हैं।
ये बहुत बड़ी शख्सियत हैं यूएस में, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट भी रहे हैं और वियतनाम के वॉर में भी इनका योगदान रहा है। इसलिए वियतनाम का जो स्पेशल डिपार्टमेंट ही इन्हीं के पास रहता है। जब भी डिप्लोमेटिकली कोई बात करनी होती, कोई चीज़ होती, तो वियतनाम और यूएस के बीच में जॉन कैरी हैं या फिर आपके मैकेन हैं, इन्हीं को सलाह ली जा ली सबकी जाती है, मतलब इनको मेन उस मीटिंग में ज़रूर होंगे। तो ये जॉन कैरी साहब हैं, ये सेक्रेटरी ऑफ स्टेट भी रहे हैं, ये कई एग्जामिनेशन में करंट अफेयर में भी आ चुका है, ये सेक्रेटरी ऑफ स्टेट रहे हैं। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कौन होता है? ये बिल्कुल समझ लीजिए कि यूएस प्रेसिडेंट का राइट हैंड होता है, ठीक है, बिल्कुल right hand. Vice president US president का राइट हैंड नहीं होता है, ठीक है। आप बिल्कुल जो यूएस का स्ट्रक्चर अगर पढ़ेंगे तो वाइस प्रेसिडेंट जो होता है वो सरकार के लिए काम कर रहा है, बिल्कुल कर रहा है, मगर वो राइट हैंड लेफ्ट हैंड नहीं है, वो अपने आप में अथॉरिटी है, अपने आप में वो है कुछ बंदा। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बेसिकली एक तरीके से आपका, आप समझ लो कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र होता है या फिर स्पेशल सेक्रेटरी होते हैं, उस रूप में होते हैं, मगर इनका पद कहीं ना कहीं मंत्री के लेवल का ही होता है, ठीक है ना। बड़ी पद है जॉन केरी साहब का। ये फिर से सी बी डी सी और करेंसी इंफ्रा को लेके है, छोड़ दीजिए, कोई ज़रूरी नहीं है आपके लिए इतना। ये आर्टिकल लीव कर देते हैं, मैंने हाईलाइट कर दिया, अगर आपको ये हाईलाइट आर्टिकल चाहिए तो टेलीग्राम पे मिल जाएंगे। पॉइंट इज़ दैट कि it is just a commentary. अच्छा, ये आर्टिकल बड़ा अच्छा दिया हुआ जेंडर इक्वालिटी को लेके, जेंडर इक्वालिटी को लेके इंडियन एक्सप्रेस में सऊदी में जो हम देख रहे हैं gender equality model, gender equality related, related to in the G twenty declaration, sorry मैं थोड़ा सा मिस कर रहा था। In line with Saudi twenty thirty vision, जो सऊदी का, सऊदी का ट्वेंटी थर्टी विजन है उसमें भी जेंडर इक्वालिटी की बात करी है। ये कहना चाह रहे हैं कि g20 का जो डिक्लेरेशन है ये भी हमारा, हमारा जो मिशन है इन दोनों के साथ साथ काम कर रहा है, करेगा। हम भी चाहते हैं जेंडर इक्वालिटी हो, government sorry G twenty nation भी चाहते हैं कि जेंडर इक्वालिटी हो। ओके, डॉक्टर एलोमेयर, वो डॉक्टर एलोमार ये हैं डॉक्टर साहब, has extensive teaching experience and has published scholar in the field of leadership studies with the focus of women leadership. ठीक है, इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है शिक्षा के क्षेत्र में। Saudi delegation for the W twenty engagement group, W twenty.
ठीक है। The G20 declaration under the uh, enhancing economic and social empowerment of women, bridging the gender digital divide, driving gender inclusive climate action. मतलब देखिए वही बातें हैं कि जेंडर इक्वालिटी हो, महिलाओं को बराबर का काम मिले और लीडरशिप में भी जगह मिले, हर प्रकार के क्षेत्र में बराबरी मिले। ठीक है, ये सब बातें करी गई हैं इसमें। इन्होंने बताया कि सऊदी अरेबिया में कैसे रिफॉर्म लाई थी, ये नहीं सरकार लाई थी। The amendments to laws and regulations women's women को ड्राइव करना अलाउ कर दिया गया था। ठीक है, और women protection under anti harassment law, उनको वर्क प्लेस में कोई लॉ लाए थे प्रॉपरली जो पहले नहीं था, लाए थे एंटी हरासमेंट का। जैसे हमारे यहाँ कौन सा, हमारे यहाँ कौन सा कानून है जो वर्क प्लेस पे महिलाओं को सुरक्षा प्रदान करता है हरासमेंट से। एक तरीके से पॉश भी है, पॉश के अलावा और भी हैं। ठीक है, इसके अलावा बहुत चीज़ें हैं तो ये कहीं ना कहीं पॉजिटिव है। g20 के माध्यम से हमने और देशों को भी खुश रखा हुआ है। नोवाक जोकोविक जीत गए हैं फिर से यूएस ओपन आपका। फाइनल जो आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है, ठीक है, फिर जो सीरीज़ है पूरी ग्रैंड स्लैम की, विम्बलडन की, ये सब सीरीज़ इन खिलाड़ियों के लिए बहुत ज़रूरी है और बहुत ही मायने रखती है। इससे रिकॉर्ड इन लोग के लंबे समय तक इतने बढ़िया खिलाड़ी हैं ये प्रैक्टिस कर करके कि they are the ultimate king of this game. हालांकि इसमें एक नए खिलाड़ी ने बहुत टक्कर का मुकाबला दिया था इनको, जोकोविक साहब को, मेदवेदेव साहब ने। मेदवेदेव प्लेयर हैं जिन्होंने जोकोविक को सही में बहुत बहुत कॉम्पीट करा था। हालांकि लास्ट में आपका जोकोविक ही जीत गए, कोई इशू नहीं है। ठीक है, अगली बात है g20 में जो नई चीज़ बहुत करी गई है उसमें जो हमारे सामने ये टेक दिख रहा है, टेक वाली फ़ोटो आपको, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि हमने g20 में बात करी है क्रिप्टो एसेट रेगुलेशन की, क्रिप्टो एसेट रेगुलेशन की हमने बात करी है, टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की, टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र्स की हमने बात करी है इसमें सीबीडीसी की, सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी को कैसे हम और कर सकते हैं, आगे बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा हमने साथियों बात करी है टेक के माध्यम में कैसे हम, कैसे हम नेशन साथ में मिलके एआई वगैरह पे काम करेंगे, यूपीआई पे काम करेंगे। ये की पॉइंट्स टेक को लेके इस g20 समिट में रहे थे। बाकी मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि रेगुलरली आप वीडियोस को visit करते रहा करिए। वेबसाइट पे भी जाके आपको वीडियो देखने को मिलेंगी।
सॉरी ब्लॉग पढ़ने को मिलेंगे, जो जो बातें हम यहाँ पे करते हैं। बाकी स्टूडेंट्स के लिए एक अपडेट भी है, कैसे मध्य प्रदेश पीसीएस की वैकेंसी अनाउंस हो गई है। दिसंबर में इसकी परीक्षा होगी। सत्रह दिसंबर में एमपी पीसीएस की आपकी एग्ज़ामिनेशन होगा। आप बिल्कुल इसकी तैयारी में लग जाइए। सत्रह दिसंबर को इसका एग्ज़ामिनेशन होगा दिसंबर में एमपी पीसीएस का। Thank you all, thank you for giving your precious time. अगर आप लोगों को मेरा ये नया तरीका पसंद आ रहा है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा और कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं हम, ये सुझावों के लिए मैं ओपन हूँ। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसमें हम एक और बार रिपीट करूँगा वही बातें अपनी, हम इसमें और न्यूज़पेपर्स को कवर कर रहे हैं, अलग अलग न्यूज़पेपर्स को, अलग अलग आर्टिकल्स को कवर कर रहे हैं। हम इसमें अब धीरे धीरे और एक्सप्लेनेशन कवर करेंगे और एक्सप्लेनेशन कवर करेंगे और ये बाइलिंगुअल रहेगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों के इसमें आर्टिकल्स कवर कराए जाएंगे। अगर आपको सेपरेट वीडियो ही पसंद है तो सेपरेट वीडियो आ जाएगी, अगर आपको एक ही वीडियो में अच्छा लगेगा तो एक भी आपका काम चलता रहेगा। बाकी आज के लिए इतनी रखते हैं। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।